नमस्कार में प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में यस बेंक के स्टॉक को डिसकस करेंगे क्यों आज इस स्टॉक में 8% की गिरावट दिखी क्या कल तक ये स्टॉक के fundamental काफी strong थे और आज काफी weak हो गए ऐसा कुछ भी नहीं है इस गिरावट के पीछे के कारण को समझें तो आप पाएंगे कि कल ट्यूटर, टेलिग्राम, फेस्बूक, यूटूब सभी जगा एक narrative जो है वो trend कराया गया तो एपिसोड में आगे भरें उससे पहले premium टेलिग्राम को जरूर जोइन करें और मैं चाहूंगा कि जितने भी हमारे followers हैं वो मेरी बातों सुनने के बाद खुद के analysis को जरूर करें और अगर आपको लगता है कि आपने analysis नहीं करने आता है तो हमारे master class को आप join कर सकते हैं जहां पे मैं आपके vision आपके नजरिये जो बजार को देखने का है उसको surely change कर दूँगा Yes bank stock इस stock में तेजी के एक बरे कारण रहे थे जहां कहा गया था कि HDFC group के द्वारा HDFC bank के द्वारा लगबग लगबग जो है 9.5% stick लिए जाएंगे लास्ट टाइम हमने क्या कहा इस समय इस stock में एक बरी तेजी को देखने के लिए 32 के level के breakout चाहिए और 32 एक major supply zone है इस समय जो लास्ट टाइम के supply zone थे वो 24 थे और जब 24 को इसने breakout करा तो फिर इसने 32 तक के levels को touch करे आखिर क्या narrative कल ट्रेंड हो रहा था क्या कारण रहे आज गिरावट के गिरावट का तो पहला कारण रहा की बजार का sentiment week है और क्यूं ये stock 400 प्लस तक के levels को touch नहीं कर सकता है क्यूंकि इस stock के जो valuation है वो previous जो इसके breakdown हुए थे 400 के price के नीचे वहां के valuation पर भी trade कर रहा है जब ये stock 400 के थे तब भी इसका market cap लगबग 90,000 करोर का था और इस समय ये stock 30 रूपीज पे है फिर भी इसका market cap 90,000 करोर है आखिर ऐसा क्यूं ऐसा इसी लिए चुकि company date में जाता गया और company अपने equity जो है वो raise करते गए और जब 400 price का ये stock था तब इसके जो equity outstanding हुआ करता था वो लगबग लगबग जो है सायद 49 अनाल करते है उपके लो हैSO आपसे लिए कि अपसे बाल मेंैस 59 कम अपसे कि झाल के फिर दूगलों को इससा करते है जो है कि अ지ने ये साहन молुऌ है जो वाए अनाल कुछा बर्गलों कि शचल। जब यह stock 400 के price पे trade कर रहा था तो इसके outstanding stock 46460 करोर ही थे लेकिन इस समय company equity जो है वो raise करती गई dilute करती गई और इस समय इसके outstanding जो equity के number है वो लगभग 5800 करोर का है यानि लगभग 13 times company ने equity के थुरू fundraise करे जिसका कारण यह हुआ कि market cap के perspective से इस stock ने 400 वाले level के market cap को तो touch करा लेकिन stock इस समय लगभग 90% अभी भी अपने all time high से down है तो इसके क्या इसके लिए company को क्या करनी परेगी तो इसके लिए company को खुद के equity buyback करने होंगे equity के जो outstanding number है वो कम करना परेगा और अगर यहां से fundamentally 400 के levels को company को touch करने है तो company का sales जो है वो लगभग इस समय के market cap के जैसा यानि 80,000 करोर के आजपास के sales करने होंगे और 400 के price को justify करने के लिए company का जो market cap है वो लगभग 12 to 13,000,000,000 करोर market cap हो जाएगा जिस market cap इस समय लगभग करता है तो यह तो fundamental view है technical क्या view है हो सकता है कि 25-26 के downside level touch करे लेकिन अगर आप hold कर रखे हैं इस stock में 48 to 52 तक के technical aspects मुझे next one 3 month to 1 year के duration में दिखता है ऐसे stocks को short term के trading करने से बचेंगे नहीं तो आप बड़े loss के सिकार हो सकत हैं और अपने portfolio के 3 to 5% के maximum जो holding से अगर ऐसे बना के रखे हैं तो आप 48 to 50 तक के लिए बने रह सकते हैं इस से मैं थोड़ा बहुत consolidated form में जा सकता है बहुत सारे लोग इस बात को कह रहे हैं कि stock G1 में 10-20-50 साल में 400 के levels को touch नहीं कर सकता है इस पे आपकी क्या views है वो comment box में जरूर बताएं थैंक यू